उत्तर परदेश के जनपत अम्रोहा से एक शरम सार करने वाला मामला सामने आया है यहाँ एक कल्यूगी बाप ने अपनी बेटी के साथ बलतकार कर दिया अम्रोहा के थाना धनोरा में सोतेले पिता ने अपनी नाबालिक बेटी को हवस का शिकार बना कर रिष्टे को सरमशार कर दिया है पिता के चंगुल से छुटकर बेटी ने भाग कर पडोसियों को बताया नाबालिक युक्ति की चीख पुकार सुनकर पडोसियों ने कल्यूगी पिता को पकड़ कर पूलिस के हवाले कर दिया पूरा मामला थाना धनोरा इलाके का है जहां थाने पूझी 12 वर्षी किशोरी ने सोतेले पिता पर दुशकरम का आरोप लगाया है पूलिस को बताया कि उसके सोतेले पिता दो महीने से चाकू से डरा धमका कर उसके साथ दुशकरम कर रहा है पडोसियों से जब इसकी जानकारी आरोपी की दूसरी पतनी को हुई तो उसने पती की जम कर पिटाई कर दी इसके बाद वहब पडोसियों के साथ बच्ची को लेकर थाने पहुँची और पुलिस से कारेवाही की गुहार लगाई पुलिस ने रिपोर्ट दर्जकर आरोपी पिता को गिरफतार कर लिया है अमरोहा के थाना मंडी धनोरा के एक महले के रहने वाले कल्यूगी पिता ने दो शादी की हैं दोनों पत्नियों से उसके दो दो बच्चे हैं पहली पत्नी नोगावा साधात में रहती है और दूसी पत्नी उसके घर मंडी धनोरा के महले में रहती है गुरु वार को शहर के महोले में रहने वाली पत्नी कहीं भार गई हुई थी और बेटी घर पर अकेली थी जिसके बाद कल्यूगी बाप ने अपनी हवस का शिकार अपने नाबालिक बेची को बना लिया और उसके साथ दुशकर्म किया और कल्यूगी पिता ने खून का रिष्टा ही शरमसार कर दिया इस मामले में यूपती की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा तर्ज कर लिया है और आरोपी को गिरफतार कर जेल भेज दिया है दनुरा थाना चेतर में सोते ले बापन अपनी नावालिक्स बेटी के साथ दुस्क्रम क्या है क्या है अधार अधार जनपक के मंडी दनुरा थाना चेतर में एक लट्ट की शादी अपने भाई से मरने के बाद इसकी पत्नी सोई थी जो पांचे बच्चे थे उसमें से एक लड़की 16 साल की आने पर यह सिकायत रज कराई गई कि वह परिब दो महें से अधार बनास्कार कर रहा है आने पर अध्योग पजिकित कर लिया गया है दुरिशन की जा रहे है आरोपी को इसकी जाए है आरोपी को इसकी जाए है प्रूपी मांपट सいたशने जाए है